देश में जो मौसम है वो काफी सुहाना है और मद्यप्रदेश में भी मौनसुन पूरी तरीके से अक्टिव हो चुका है हाला कि अभी कई जिले ऐसे हैं जहाँ पर बरसात की रफतार थोड़ी हल्की है लेकिन कई जिलों में बारिश ने तर कर दिया है लेकिन लगातार बारिश का दौर भी जारी है साथ ही अगले 72 घंटे भी भारी बारिश को लेकर अलड़ चारी किया गया रिपोर्ट देखिए मद्यप्रदेश के करीब सभी जिलों में अब मांसून सक्रिय हो चुका है आज भी बरसात का सामना कर रहे हैं मौसम विभाग ने 72 घंटों के लिए अलर्ट जारी किया है आज 1 जुलाई को 21 जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है इधर 3 जुलाई से एक और स्ट्रॉंग सिस्टम आक्टिव होने जा रहा है जिसके असर से 15 जुलाई तक प्रदेश में अच्छी बारिश होने का अनुमान है साथी आंधी और तुफान आकाश्य बिजली गिरने की भी आशंका जताए गई है जिन जिलों के लिए भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है वो है विदीशार राइसेन, बैतुल, रतलाम, उज्जैन, शाजापुर, आगरा, मालवा, मनसौर, मुरैना, शिवपुर, कला, अनुपुर, डिंडोरी, कटनी, जबलपुर, छिनवाड़ा, सिवनी, मंदला, बालागाट, दमो, सागर, छतरपुर, टीकमगर शामिल है तो डिंडोगरी, सीवनी, मंदला, बालागाट, जबलपुर और कटनी में बिजली के साथ भारी बारिश, छिनवाड़ा, पांडोर्ना, दमो, अनुपुर और मैहर में बिजली के साथ मध्यम बारिश का अलर्ट है तो वहीं बढ़वानी, बैतुल, विदीशा, पूर्वी, रायसें, सागर, पन्ना, नर्सिमपुर, सतना, रिवा, शेहडोल, उमरिया, बांधवगर, सीधी, सिंग, रॉली और पूर्वी, नर्मदापुरम, पच्मडी में सुभा के समय हलकी बारिश होने की संभावना है पिछले 24 घंटे पहले की बात करें, तो राजधानी भोपाल, इंदोर, नौगाउं, सहित, कई जगा तेज बारिश हुई मौसम वैज्यानिक के मुदाबिक, मध्यप्रदेश में तीन साइक्लोनिक सर्कुलेशन आक्टिव है बंगाल की खाड़ी से नमी आ रही है, वहीं ट्रफ लाइन भी गुजर रही है इस कारण पूरे MP में बारिश का स्ट्रॉंग सिस्टम बना हुआ है उत्तर और पूर्वी हिस्सों में इसका असर ज्यादा है इसलिए MP में अच्छी बारिश हो रही है ब्यूरे रिपोर्ट वस्तार न्यूज तो देखिए मध्य प्रदेश में कई जगाओं पर अच्छी बारिश हो रही है तो कहीं पर बारिश का इंतजार है लेकिन 72 घंटे मौसम विवाग दे अलर्ट भी जारी कर दिया इसलिए अगर आपके एरिया में जदा बारिश हो रही है तो थोड़ा साब धान रही है